हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सलाव लेगून, सस्री अकाल, बीगिस किचन में फिस्ते आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे अखी मसूर की दाल, मसालेदार और बिना तड़के के यह काफी आसानी से बना सकते हो, इसमें कोई तड़का नहीं लगाना पड़ेगा आपको और चटपट बन जाती है चलिए बनाते हैं, मैंने एक कूकर में एक कप अखी मसूर की दाल ली है जिसको मैंने अच्छे से दो से तीन बार दो लिया है और इसके अंदर मैंने पांच कप पानी लिया है जिसके अंदर डालेंगे अभी एक मेडियम साइज कटिवी पयाज है एक मेडियम साइज कटा हुआ टमाटर तीन बारिक कटिवी हरी मिर्च अद्रग लसन का पेस्ट नमक स्वादनुसर हल्दी एक चोताई चमच एक छोटी चमच लाल मिच पॉडर एक बड़ी चमच धनिया पॉडर एक बड़ी चमच गरम मसाला पॉडर एक चुटकी गी और कीन टेबल स्पूल तेल डालेंगे पिर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे बस हो गया इतना ही करना है और कुछ नहीं करना है बस अब इसको आप ढ़कन से ढ़कन लगा दीजिया कूकर का और इसको साथ सीटी आने तग ग्यास पे रख दीजिए साथ सीटी लगा दिया है और कुकर का ग्यास भी अच्छे से निकल गया है चलिए हम इसको चेक करते हैं आप देख सकते हैं हमरी दाल कितनी अच्छे से गल्ली है इसको आपको थोड़ा सा गोटना है पुरिए अच्छे तरीके से बन गया है दाल मैं आपको देखा रहे थी हैं आप देख सकते हैं यह बिल्कुल मैश हो गई है अब यह बिल्कुल तयार है हम इसको बॉल में निकाल लेते हूं बिना तड़के की अक्षी मसूर की डाल एकडम तयार है बनके इसमें से काफी अच्छी खुश्बू भी आ रही है आप ज़रूर बनाईए अब मैं इसमें थोड़ा सा धनियापती डाल देती हूं आप देख सकते हैं यह बिना तड़के के और मसालेदार और अच्छी टेश् शेयर कीजिए और मेरे चानल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए जब भी आप सब्सक्राइब करेंगे आपको एक बेल का नॉटिफिकेशन दिखेगा उसको आप प्रेस कर दीजिए जिससे मैं जो भी नई वीडियो पोश्ट करूंगी वो आपको जल्दी मिलते रहे अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कॉमेंट सेक्षन में पूछ सकते हो फिर मिलते हैं एक और नई रेसीपी के साथ अभी के लिए धन्यवाद